रामबन में मनाया गया 62 पुलिस कमेमरेशन डे इस मौके पर स्स्पी पीडी नित्या की अगवाई में शहीद समारक में शहीद हुए पुलिस कर्मियों को श्रद्धानजली दी गई आपको बता दे कि 21 अक्तूबर को सन 1969 में चाइना द्वारा मारेगे पुलिस कर्मियों को याद किया जाता है इस मौके पर शहीद के बेटे द्वारा हेल्प लाइन डेस्क का भी इनाउगरेशन किया गया जिसमें शहीद पुलिस कर्मियों के परिवारों की मदद की जाएगी पुलिस बलिदान दिवस के उपलक्ष में हम सब यहां एकतरित हुए हैं और आज का ये दिन उन सभी जवानों की शहादत को समर्पित हैं आज की दिन 1969 में 10 CRPF के जवानों ने कहीं जादा शसर और बल में अधिक चीनी सेना के खिलाब लदाप में लड़ते हुए अपने प्रानों की आहुती मैं उनकी अमर वीत्ता और बलिदान को नमन करती हूँ तो आज 21 अक्टूबर है 21 अक्टूबर पुलीस कममेरेशन डे के रूप में मनाया जाता है तो हर साल की तरह इस साल भी डिस्टिक राम्बन में हमने आज पुलीस कममेरेशन डे मनाया है इस दिन हमने सारे उन शहीदों को याद किया है उनके नाम दिये है और जो हमारे डिस्टिक के 49 मार्टियर्स हैं उनकी फैमिलीज को हमने स्पेशल इंविटेशन भी दिया है कि वो इस फंक्शन में शिरकत लाएं उसके अलावा जितने हमारे रिटार्ड पुलीस परसनल्स हैं जो एक्स आर्मी सर्विसमेन हैं, CRPF के हैं उसरे जवान हैं और रामबन की आम आवाम उन्हें भी यहां पे निमंतल दिया गया है कि वो इस कमेमरेशन डे के फंक्शन के लिए आएं हमने ये फंक्शन करने के बाद एक पुलीस फामिलीस हेल्प डेस्क का एक इनाउग सोचा और इसको तयार किया, पुलीस के माध्यम से हम वो दूर करना चाहते हैं वो हम एक फैसिलिटेट करना चाहते हैं